आप लोगों को यहाँ बुलाया गया, आज से तीन दिन पहले प्रेश वारता के माध्यम से आप लोगों के सामने जो राष्ट्रिये एक एजनसी है नौर्कोटिक कंट्रोल बीरो उनके गलत कामों की जानकरी आज से तीन दिन पहले हमने आपके सामने रखेए की थी उस प्रेस कॉन्फरंस में एक वीडियो हमने प्ले करके आपको दिखाया था तो फिर आपको में दिखाना चाहता हूं जिस दिन क्रूज पर एंसीबी ने छापे मारी की उस दिन एंसीबी के जोनरल डारेक्टर सिरी समीर वानखेडे ने मीडिया ब्रीफिंग की थी कि हमने आट से दस लोगों को डिटेन किया है उस दिन मैंने सवाल खड़ा किया था कि एक जवाबदार अफसर इस तरह से वेग स्टेट्मेंट कैसे कर सकता है अगर डिटेंशन हुआ है आठ लोगों का तो आठ लोग हो सकते हैं या दस लोग हो सकते हैं उस दिन मी सवाल खड़ा किया गया था कि दो लोगों को छोड़ा गया क्या आपको फिर वीडियो मैं सुना देता हूँ एक आधी मिनिट की वीडियो है जो जोनल डायरेक्टर स्री समीर वानखेडे मीडिया को ब्रीफ कर रहे हैं आप लोग पहले सुन ले फिर आगी चलाते हैं कि दो लोगों को पाविल लिया गया है आशे दर जनों को भी लिया गया है आशे दर जनों को भी लिया गया है लेकिन सच्चा ही कुछ अलग है ना वो आठ लोग थे ना दस लोग वे ग्यारा लोग थे डिटेंशन के बाद लोकल पुलीस भी उसमें नजर बनाए रहती है कि कितने लोगों को डिटेंशन किया गया हमारी जानकारी है कि लोकल मुंबई पुलीस के पास सुभे तक पूरी जानकारी थी कि ग्यारा लोगों का डिटेंशन हुआ और फिर उसके बाद एका एक खबरे आई कि आठ लोगों को ही डिटेन किया गया है उसमें तीन लोगों को छोड़ा गया वो तीन लोगों के नाम है रिशब सजदेवा, प्रतिक गाबा और तीसरा नाम है आमिर फरनीचर वाला पहले आपको मैं रिशब सजदेवा के बारे में कुछ तस्वीरे दिखाता हूँ ये महाश है डिटेन किये गये फिर छोड़ा गया पहले आप लोग वो वीडियो देख लें जो इन्हें छोड़ा गया या जो उन्हें डिटेन किया गया डिटेंशन वाली जो वीडियो हमारे पास है वो एक चैनल की है वो खाली प्ले करके आपको दिखाता हूं लेकिन छोडने वाली हमारी exclusive हमारी वीडियो है डिटेंशन वाली ये गावा साहब जो है ये रिशव सजदेवा जी जो है इनको डिटेंशन किया गया ये डिटेंशन करके इनको ले जाया जा रहा है ये तीनों लोग है जो अंदर जाते हुए है फिर आपको ये तीनों लोगों को जो छोड़ा गया वो दो वीडियो में है वो दोनों भी वीडियो हम प्ले करते हैं फूल स्क्रीन पर दिखाओ फिर से देखना है इसको तो दिखा दिते हैं एक बार फिर देखिए ये वापस जब छोड़ा गया ये जा रहे हैं वापस जाते समय ये रिशर्ब सजदेवा के पिता जी उनके चाचा रिशर्ब सजदेवा और साथ में प्रतीग गाबा ये जा रहे है जो एक चैनल पे तीन लोगों के जाता हुआ हमने दिखाया जो तीसरा वेक्ति है आमीर फर्नीचेर वाला वो जब छोड़ा गया उसकी भी वीडियो आप पहले देख लें फिर विस्तार से हम ब्रीफ करते है यह तीनो लोग पहला व्यक्ति रिशव सजदेवा जो प्रिंटेट शड है पहना हुआ ये भारती जनता पार्टी के युवा मोर्चा के जो अध्यक्ष रह चुके हैं मोहित कंबोज जिन्होंने अपना नाम बदला अब मोहित भारती हो गए उनके ये साले साहब है इसके भी कुछ आप पूरी तश्वीरे आपके सामने रखते हैं मोहित कंबोज जी है उनके ससुर साहब है उनके चाचा जी है और स्वेम रिशव सजदेवाद दिख रहे हैं अब इनकी पूरी प्रोफाइल दिखा दीजिए किसके किसके साथ है ये राष्टपती से प्रुसकर भी ले चुके हैं देश के महा महिम राष्टपती महोदे से इन्होंने प्रुसकार लिया है भारती देखिए ये राष्टपती जी से प्रुसकरित हो रहे हैं सम्मानित हो रहे हैं भारती जनता पार्टी का इसकाफ लेके परचार कर रहे हैं साले बहनोई का फोटो साथ में है नीचे लिखते हैं कि कोई ब्रदर इन लॉज जिन्दगी में आ जाए तो ब्रदर हो जाता है और ये सारी तस्वीरे ये दिखाती हैं कि रिशव सजदेवा जिसे डिटेन किया गया और दो घंटे के बाद उन्हें छोड़ा गया जब वो छूट कर निकले उनके साथ उनके पिता जी भी थे उनके अंकल जी भी थे छोड़ा गया तीनों लोगों को साथ में जो दो लोग हैं प्रतीक गाबा आमिर फर्निचर वाला जब सुनवाई चल रही थी मेजेस्ट्रेट कोड में इनका नाम रिफलेक्ट हुआ है अर्ग्यूमेंट में इन दो लोगों के बुलाईवे पे ही आरियन खान वहाँ पे गए थे हमारा सीधा सवाल एंसीबी से है कि तेरा सो लोगों के जहाज पर आपने रेड की रेड आपकी बारा घंटे तक चली उसमें आपने ग्यारा लोगों को सिलेक्ट करके आपने डिटेन किया डिटेन करने के बाद आपने इन सभी लोगों को एंसीबी के कारियाले में पूछताच के लिए लाया ये तीन लोगों को छोड़ने के लिए किसने आपको आदेश दिया इसकी जानकारी एंसीबी को देनी पड़ेगी हमारी जानकारी है कि भारती जनता पार्टी के दिल्ली से लेकल महरास तक नेताओं ने फोन करके रिशब सजदेवा को छोड़ा जाए ये आदेश दिया आमिर फरनिचर वाला को छोड़ा जाए ये आदेश दिया प्रतीक गाबा को छोड़ा जाए ये आदेश दिया गया एंसीबी बताए अगर तेरा सो लोगों में ग्यारा ही लोगों को डिटेन किया गया तो तीन लोगों को क्यों चोड़ा हम मांग करते हैं कि श्री वान खेड़े इसका खुला सा तातकाल रूप से करे क्या कारण था कि तेरा सो लोगों में से इन तीन लोगों को भी लाया गया और क्या जांच पूरी हो गई कि तीन लोगों को छोड़ दिया गया पूरी जांच का जो है WhatsApp चैट के उपर जांच आगे बढ़ रही है कि या तीन लोगों के फोन लिये उन्होंने देखा इस सारा जो भी क्रूज का छापे मारी का काम है ये पूरी तरह से फरजी वाड़ा है प्लाइन किया गया कुछ सिलेबरिटीज को बुलाने का प्लाइन किया गया खबरे बनाने का और प्लाइन करके ही लोगों को फसाया गया है ये सच्चाई है वो अपना नैले में निर्दोस हैं कि गुनेगारे सिध करेंगे आज हमारा इतना ही सवाल है और हम तो मुंबई और महारास की पुलीस से भी मांग करेंगे कि इन सभी के कॉल डिटेल निकाले जाएं समीर वानखेडे के भी कॉल डिटेल निकाले जाएं और जब तीन लोग डिटेन किये गए जिने छोड़ा गया उनके परिबार के दो चाचा और उनके पिता जी कैसे इन सी भी ऑफिस में गए हमें शंका है कि उनके पिता जी के फोन से समीर वानखेडे की दिल्ली और महारास के भारती जनता पाटी के नेताओं के बीच में बात हुई है और निश्यत रूप से कॉल डिटेल सामने आएगी तो सारा पकड़ने से लेके छोड़ने तक का जो भी सच्चाई है लोगों के सामने आईगी आज इतनी ही जानकारी आपके सामने रख रहे हैं और आशा करते हैं कि एन सी भी इसको लेके खुलासा करेगी एक चीज और सामने आईए है जो हमने खुलासा किया था इसके पहले प्रेस में जो केपी गोसावी है जो कि फरासखाना फुली स्टेशन से फरार है वो दो जगह पे पंच बना हुआ है विटनेस एक मुन्मुन के केस में एक आरेन के केस में और दो पंच नामा में उसके दो एड्रस अलग-अलग लिखे हुए है एक थाना का एड्रस है एक नभी मुंबई का एड्रस है जब हमारी प्रेस कॉन्फरेंस तीन दिन पहले हुई NCB के लोगों ने कार्याले के सामने सडक पे प्रेस कॉन्फरेंस की आप साथियों ने सवाल पूछा तो दिल्ली से आये हुए अधिकारी ने कहा के प्रिजुडिस स्टेट्मेंट दिया जा रहा है कहा जा रहा है के नवाम मलिक प्रिजुडिस है मैं आज फिर दोहराता हूँ कि हमने हमारे घर के दामाद की गिरिफतारी पे कभी भी कोई सफाई नहीं दी थी लगातार बीजेपी के नेता बोल रहा है कि नवाम मलिक के दामाद को पकड़ा गया इसलिए नवाम मलिक सवाल उठा रहा है मैं आज फिर खुलासा करता हूँ कि टाइम्स ओफ इंडिया के आप नवामबर दोहजार बीस के अकबार खोलें जब जब इस तरह के सिलिबरिटीस की गिरिफतारी हुई मैंने उस वक्त ही कहा था कि ये काम NCB का नहीं है पब्लिसिटी के लिए काम हो रहा है उसी समय से लोगों को कहा जा रहा था कि नवाम मलिक को हम ठीक करेंगे आपने किया है निर्दोस है वो निर्दोस अपना जो भी है उसका दामाद सिद्ध करेगा लेकिन जो आज हम सवाल उठा रहे है जो पिछली प्रेस कॉंफरेंस में सवाल उठाया उसका जवाब से लोग भाग रहे है आज फिर हमने सवाल उठाया है उम्मीद करते हैं कि NCP उसका जवाब देगी भारती जनता पार्टी के विपक्ष के नेता जो है दरेकर साब बोल रहे है क्या अगर उनके पास कोई जनकारी है तो NCP को ले जाके दे जो फर्जी वाड़ा कर रहा है क्या उसको जनकारी दी जाएगी हमें लगता है कि महाराज के विपक्ष के नेता श्री प्रवेन दरेकर जी आप भरते जन्ता पार्टी के नेता है मैं मांग करता हूँ कि इतना बड़ा मामला है कोई कमिशन आप बिठा दीजिए यह सारी जनकारी जो मैं दे रहा हूँ गलत है उसकी जाच हो जाए NCP की जाच हो जाए सारी जनकारी जो है हम उनके सामने रखेंगे इस तरह की बात हमें लगता है, ये कोई समझदार वेक्ति की बात नहीं, फिर कहता हूं कि NZP बताये कि तीन लोगों को क्यों डिटेन किया, क्यों छोड़ा, उनके घर के लोग अंदर कैसे आये, किस नेता का फोन आया था, किस के बोलने पे छोड़ा गया, ये सारे सवालों क जवाब NZP को देना पड़ेगा, अगर आपके कोई सवाल है, तो आप पूछ लेजिए, उसके बाद मराठी में में बात करूँगा, अगर आपने ग्यारा सिलेक्टेड लोगों को लाया था, तो आपने वेग स्टेट्मेंट आट से दसका क्यों दिया, और क्या इसी जाज है कि ये आट लोगों की जाज वाटसअप चाट पे चल रही है ये तिन लोगों के फोन क्यों नहीं लिए गए केंदर और महाराज के बीजेपी के नेताओं के दबाओं में उनके कहने पे तिनों को छोड़ा गया वही भासा भरती जनता पार्टी बोलती है जब सवाल उठाय जाते हैं कोड जाओ वही NCB बोल रही है कि कोड जाओ जनता की अदालत से बड़ी कोई अदालत नहीं हम सारी गल्तियां जनता के सामने ला रहे हैं जिनके खिलाफ ना इंसाफी हुई है वो कोट का दरवाजा खटखटाएंगे देखे मैंने पहले भी कहा था कि ये पूरा फर्जी वाड़ा है आर्यन खान के पजेशन से कुछ नहीं मिला पहले भी हमने कहा था कि सारे मीडिया में सर्कूलेशन था कि अगला निशाना शारुक खान है परतीक गाभा इमरान फरनीचर वाला ये उसके दोस्त है उन्हीं लोगों ने इसको लाया था और जिन लोगों ने आर्यन खान को लाया उन्हीं को छोड़ा गया हमें लगता है कि सोची समझी साजिश की तहर ये सारी कहनी गढ़ी गई सोची समझी साजिस के तहर लोगों को पहले भी फ्रेम किया गया अभी भी फ्रेम किया गया है जिस मनिस वानुसाली को लेकर हमने खुलासे किये वो कई चैनलों पर कह रहा है कि मेरी information पर कारवाई हुई है और NCB कह रही है कि they are our independent witness वो कह रहा है कि मैं मुक्बिर हूँ NCB कह रही है कि वो हमारा पंच है पंच नामे पे एक उसकी दस्तकत है भानुसाली दो में एक में है और गोसा भी दो में पंच नामे पे दस्तकत करता है दो अलग-अलग address लिखवाता है और वही भानुसाली एक मीडिया चैनल पे फोन पर फोनों देते समय जब उससे पूछा गया कि आप क्या करने अंदर गए थे अकेले तो उसने कहा कि कागजात पे दस्तकत करने के लिए गए थे ये on record टेलिविजन चैनल पे कहा गया है पहले दिन से हमने कहा कि फरजी बाड़ा है अलग-अलग सीजर में कोकीन 2 ग्राम, 4-4 ग्राम कितना quantity है मुझे मालूम नहीं लेकिन NCB ने सभी सीजर का एक photo वाइरल किया जो मीडिया को दिया जो NCB के कार्याले में उतारा गया, प्रोसीजर ये है कि जहां सीजर होता है वहाँ सील करना चाहिए दो पंचनामा है एक पंचनामे में कहा जा रहा है कि laptop और printer साथ ले गयते आरियन खान का पंचनामा computer पे type किया हुआ है मुन्मुन का हाज से लिखा हुआ है मुन्मुन के पंचनामे में भानुसाली का एड्रेस अलग है, आर्यन के पंचनामे में एड्रेस अलग है, ये एक साजिस के तहद कहानी गढ़ी गई, लोगों को बुलाया गया, और ये एक फर्जी वाड़ा करके लोगों को बननाम करने का खेल किया गया, और पहले दिन से ये भारती जनता पार्टी के लोग ये सारे फर्जी वाड़े में सामिल थे, इसलिए भारती जनता पार्टी के नेता को छोड़ा गया, वो दो लोग जिनके जरिये आर्यन को लाया गया, उन्हों भी छोड़ा गया, लाया क्यूं, छोड़ा क्यूं, इसका जवाब NCB को दिना होगा, तेखे ये बड़े लोगों के बच्चे हैं, जो बड़े लोगों के बच्चे हैं, उनका अपना फ्रेंड सरकल है, उसमें आर्यन भी उनके दोस्तों की लिस्ट में है, हमें लगता है कि एक ज्वाइन फोटो है, वो भी आप दिखा दें, यह आमिर फरनीचर वाला, यह सारे दोस्त, तो यह सब उनके अपने यंग बच्चों के सरकल हैं, जो कोड में डिबेट हुआ है, कोड में यह कहा गया, मानशिंदे जी के जरिए, कि आमिर फरनीचर वाला और प्रतीक गाबा के कहने पर आरियन आया था, जो लाने वाले हैं, उन्हें क्यों छोड़ दिया, सारा फरजी वाड़ा है, पहले दिन से मैं कह रहा हूं, नैले में चीज़े जाएंगी, सवाल हम जो खड़ा कर रहे हैं, जो पहले प्रेस कॉन्फ कर लिए जो खड़ा किया, मीडिया ने सवाल पूछा, उन्हें का जाओ नैले में, आज फिर तीन लोगों के बारे में हमने सवाल खड़ा किया है, उमीद करते हैं, कि जो लोग कह रहे हैं, कि वी आर पब्लिक सर्वंट, हम लोक सेवक हैं, बहुत सारे लोक सेवक इस देश में ऐसे हुए हैं कि उनकी सच्चाई सामने आने के बाद लोगों ने आश्यरी कर लिया, अगर लोक सेवक हैं, तो लोक हित में, जो सवाल उठाए गए, वे लोक सेवक उसका जवाब दे हम मंग करते हैं. यह बहुत आसा है के पंचनामा करतास्ताना रिनाउन सिटीजन कि वा चांगले वेक्ति करून पंचनामा केले पाईजे, फरारी आरूपी पंचनामे में अदे हैं, नियाले जाईल, पन माझा इतकाज मनना है, कि हेज शगड़ी लोका, हेज गोसावी अनी भानुसाली यह जोनों लोगों का बेक्राउंड बहुत खतरनाक है, धीरे धीरे और आने बाले जिनों में हम सवाल के जवाब देंगे. जोनों को बता रहे हैं, एक मिनिट ऐसा है, कि यह सारी चीजे, अभी बेल अप्लिकेशन पर जो भी वकील है, अपने दलीले रख रहे हैं, जो डिक्षन को लेके, उनकी अप्लिकेशन रिजेक की गई, वो नियालीन लड़ाई है, हमें लगता है, कि यह चीजे, आज नहीं कल, नियाले के सामने आएगी, और हमें लगता है, कि जिस तरह से गल्तियां हुई है, जो लोग सफरा रहे हैं, चीजों को सामने लेके नियाले में जाएंगे, नियाले डिसाइड करेगा. मेरा काम है कि जो सच्चाई है, बानुसाली की जानकारी हमने दी, गोसा भी की जानकारी दी, आज तिन लोगों को डिटेंड किया था, छोड़ दिया गया, वो जानकारी दी, हमें लगता है कि अभी जिस स्टेज पे जिनका भी मामला चल रहा है, वो देखेंगे, और किसी को ये हमारी बातों पे अगर लगता है, कि फरजी वाड़ा है, या बहुत सारे नागरिक देश में हैं, इन सारे त प्रसीक गावा, सजदेवा, जो भरती जाब देखेंगे, तो देंगे, तीन लोगों को छोड़ा गया, प्रतीक गावा, सजदेवा, जो भारती जंदा पार्टी के नेता का साला है ये सारे लोगों के फोन अगर लिये जाएंगे तो कॉल रिक्रिकॉर्ड बताएगी कि तीन लोगों को क्यों छोड़ा गया देखे ऐसा है कि कस्टडी में किसी से कुछ भी लिखा कर दस्तकत कर लिया जाए वो कोड में कभी भी मेंटेनेबल नहीं होता कस्टोडियल स्टेट्मेंट और नौड और स्टेट्मेंट विट केन भी रिलाएग हमें लगता है कि जो जो चीजे जहां जहां गलत हुई है निश्यत रूप से एंटी नॉर्कोटिक सेल भी है तो शायद वो चीजों को आगे बढ़ा है हम भी मांग करेंगे कि इतना गंभीर मामला चल रहा है क्रूज जहां से छूटता है वहाँ पे सेंटरल रिजर्ब पुलीस फोर्स का पूरा वीडियो है हम मांग करेंगे कि मुंबई पुलीस सारे वीडियोज मंगाए और जो चीजे एंसे भी कह रही है या जो चीजे हम बता रहे है उसमें कितनी सच्चाई है कम से कम उस वीडियो से चीजे सामने आएंगी मोहित कम बाज यांचा फोन निश्चित रुपाने गिला से अता थे मुंबई इवा मोर्चा चे अध्यक्स अस्ताना त्यांचे संबन बरश्य नेतेंशी आहे कौल डिटेल मदून कुटलया कुटलया नेते नही या वाक्तित संभशन के ले लाए कौल डिटेल काल्या नंतर माइती निश्चित रुपनी समुर ये Sir, is required Maharashtra government is going to set up an inquiry in this entire world? Let us see. Things are very much serious and myself also I will write to chief minister that things are very serious and they have to look into the matter. If required, these all things should be make an inquiry and what is the truth that the state of Maharashtra should reveal and get the real facts from the various accused and various departments. लाए